बलादा बाजार जले में 6 साल की बच्ची से रेप का मामना सामने आया है उससे रेप किसी और ने नहीं बलकि उसके घर में ही आने वाले एक युवक ने किया है वह घुमाने और कुलकुरे खिलाने के बहाने घर से बच्ची को ले गया था इसके बाद उसने खेत में ले जाकर मासून के साथ रेप किया मामले में शिकायत के बाद अब पुलिस ते आरोपी को गिरफतार कर लिया है मामला पला दिथाना शेत्र का है ये पूरी बारदात शुक्रवार दोपहर के बताई जा रही है जब आरोपी मधुराज बोस उम्रे 20 वर्ष बच्ची के घर पहुचा ही था इसके बाद वहाँ बहाना करके उसे घर से बाहर ले गया ले जाने के बाद उसने लड़की से सम्मंद बनाया था इतना ही नहीं उसी युबक ने बच्ची को घर भी छोड़ा फिर जब बच्ची ने अपनी मा को बताया कि उसे दर्द हो रहा है बताया जा रहा है कि बच्ची ने पूरी बात उसी रात को अपनी मा को बताई थी जिसके चलते बच्ची की मा काफी परिशान थी इधर आरोपी मदुराल जगलेदिन शनिवार को भी बच्ची के घर आया था जिसे देखते ही बच्ची की माँ गुस्से में आ गई और उसने आरोपी को जम कर पीटा इसके बाद उससे पूछता चकी बाद में महिला ही आरोपी को लेकर ठाने गई थी जिसके बाद पूरा मामला पुलिस के पास पहँचा है बच्ची की माँ ने आरोपी के खिलाफ करी कारेवाही करने की मांग की है वही पुलिस ने महिला की शिकायत पर आरोपी के खिलाफ केस दर्जकर उसे गिरफतार कर लिया है आरोपी बीएसी सेकंड येर का स्टुडेंट है उसका पिता गिदपूरी सिरकारी स्कूल में टीचर है आरोपी पलारी के बगेल कॉलोनी वार्ड नंबर 11 का रहने वाला है बने जिला प्रमुख वा ब्लाग प्रमुख रिपोर्टर और पाए मौका प्रदेश की सब चबड़ी न्यूज चेनल 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज के साथ जूरने का 36 गड़ की सभी खबरे देखने के लिए देखते रहेए 36 गड़ एक्सप्रेस न्यूज सब्स्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूले